नमस्कार, मैं सौम्या जैन, खबर मध्यप्रदेश छत्तीसगढ़ में आपका स्वागत करती हूँ। आइए रुक करते हैं देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों की तरफ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज नए संसद भवन का उद्घाटन किया। नए संसद भवन का उद्घाटन वैदिक विधि विधान के साथ किया गया। इस अवसर पर विभिन्न धर्मों के प्रमुख लोग भी मौजूद रहे। पीएम मोदी ने लोकसभा में स्पीकर की कुर्सी के पास राजदंड सेंगोल की भी स्थापना की। इससे पहले शनिवार को तमिलनाडु में चेन्नई के धर्मपुरम अधीनम के 21 संत दिल्ली पहुंचे। उद्घाटन की पूर्व संध्या पर अधीनम के महंत ने मंत्रोच्चारण के बीच सुनहरा राजदंड प्रधानमंत्री को सौंपा। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव को लेकर बयानबाजी जारी है। इसी क्रम में अब कांग्रेस के ग्वालियर चंबल प्रभारी फूल सिंह बरैया का बड़ा बयान सामने आया है। बरैया का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी इस बार फाइट में ही नहीं है। अगर वह 50 विधायक भी इस बार विधानसभा चुनाव में छूती है तो वह राजभवन के सामने अपने हाथ से अपना मुंह काला कर लेंगे। उन्होंने बताया कि मुंह काला करने का यह संकल्प उन्होंने डेढ़ वर्ष पहले ही ले लिया था। जिस समय लिया था भाजपा के लोग मजाक समझते थे, लेकिन अब वही कहते हैं कि कहीं आपकी बात सच साबित न हो जाए।
कि भारतीय जनता पार्टी इस बार फाइट में नहीं है। कि मैंने खुद डेढ़ साल पहले एक संकल्प लिया हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी अगर 50 विधायक भी टच कर गई तो फूल सिंह बरैया अपने हाथों से राजभवन के सामने अपना मुंह काला करेगा। ये मेरा खुद का संकल्प है।
मंडला जिले के रामनगर में शनिवार को दो दिन के आदि उत्सव का शुभारंभ किया गया। इसमें गोवा विधानसभा के अध्यक्ष रमेश तावड़कर, केंद्रीय मंत्री व क्षेत्रीय सांसद फग्गन सिंह कुलस्ते और जनजातीय कार्य राज्य मंत्री विश्वेश्वर टुडू ने गौड़ राजाओं के ध्वज को फहराकर उत्सव की विधिवत शुरुआत की। मंचीय कार्यक्रम के दौरान अचानक मौसम ने करवट बदल ली। यहां तेज हवा चलना शुरू हो गई। इसके बाद तेज बारिश के कारण अफरा तफरी की स्थिति बन गई। आंधी के साथ ओले और मूसलाधार बारिश ने सबको सांसद में डाल दिया। मंच में विराजमान दो केंद्रीय मंत्री, गोवा विधानसभा स्पीकर सहित अन्य वीआईपी को मंच के नीचे शरण लेनी पड़ी। मध्य प्रदेश में अब टू व्हीलर चलाने और पीछे बैठने वालों को अनिवार्य तौर पर हेलमेट लगाना होगा। बिना हेलमेट पकड़े जाने पर चालक पर 300 और पीछे बैठे व्यक्ति पर 500 यानी कुल 800 रुपए जुर्माना लगेगा। जुर्माने के साथ ही वाहन चला रहे व्यक्ति का ड्राइविंग लाइसेंस भी तीन महीने के लिए सस्पेंड किया जा सकता है। यह लाइसेंस तभी बहाल होगा जब व्यक्ति किसी मान्यता प्राप्त ड्राइविंग स्कूल से कम से कम दो दिन की ट्रेनिंग लेगा। यह व्यवस्था प्रदेश में लागू हो चुकी है और 15 जून से सख्ती की जाएगी।
अब तक सिर्फ चालक पर हेलमेट से जुड़ी कार्रवाई की जाती थी, अब चालक और पीछे बैठी सवारी दोनों पर नियम लागू होगा। मध्य प्रदेश में रविवार से वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव हो जाएगा। इससे कई हिस्सों में बारिश, तेज हवा का दौर चलेगा। वहीं सागर, छतरपुर, दमोह, पन्ना, टीकमगढ़ और निवाड़ी में ओले भी गिर सकते हैं। प्रदेश के कई जिलों में हवा आंधी की स्पीड 70 किलोमीटर प्रति घंटा तक रह सकती है। प्रदेश में पहले से तीन सिस्टम एक्टिव हैं। रविवार से एक्टिव होने वाला वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से मौसम और बदल जाएगा। मौसम वैज्ञानिक के अनुसार प्रदेश में पहले से चक्रवात और दो ट्रफ लाइन गुजर रही हैं। इस कारण नमी है और दोपहर बाद प्रदेश के कई जिलों में बारिश और तेज हवा चल रही है। रविवार से नया सिस्टम एक्टिव होने से कई जिलों में बारिश होने की आशंका है। तो देश और प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों में बस इतना ही। रुक करते हैं एक छोटे से ब्रेक की तरफ। देखते रहिए खबर मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़।